So hello everyone, आज हम इस वीडियो में Reliance Infra share के बारे में बात करेंगे जो share का price है यहाँ पे 157.60 पैसे है और इस share में आज हमें जो है 1.93% तक के negative returns देखने को मिले है आगे हम इस share के 1 month के returns की बात करते हैं तो 1 month में share ने 9.25% तक के returns दिये है आगे अगर हम max में all time की यहाँ पे बात करते हैं तो all time में जो share है उसमें हमें यहाँ पे 9% तक के returns देखने को मिले हैं साथी अगर हम इस share के previous returns की बात करते हैं तो 5 year में जो share है उसमें हमें negative returns देखने को मिले हैं और वहीं 3 years से लेकर 1 month तक जो share है उसमें हमें यहाँ पे positive returns देखने को मिले हैं आगे हम इस share के one week के returns की बात करते हैं तो one week में जो share है उसमें हमें यहाँ पे negative returns देखने को मिले हैं आगे हम इस share के resistance और support level के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे जो share है वो लगभख अपने resistance लेवल के पास पहुँच किया है लेकिन फिर भी गिरावट की वज़े से जो share है वो यहाँ पे फिर से अपने support लेवल के पास हमें जाता हुए दिखाई दे रहा है लेकिन हम कह सकते हैं अगले मन तक जो share है अगर यहाँ पे हमें इसमें 1-2% के positive returns देखने को मिलते हैं तो यहाँ पे जो share है उसमें आपको जो returns है यहाँ पे 170 रुपे के around जो इस share का price है वो अगले मन तक देखने को मिल जाएगा तो अगर आपके पास यह share है और आप इस share को यहाँ पे long term के perspective से अपने own risk में hold करके रखना चाते हैं तो आप इस share को यहाँ पे अच्छे returns पाने के लिए hold कर सकते हैं